है। अच्छा Shah जी, मुझे बताइए, हर इंसान की ग्रोथ डिफरेंट है, हर इंसान की Personal Growth भी डिफरेंट है, उसकी डेवलपमेंट, उसकी अपब्रिंगिंग डिफरेंट है, तो मुझे बताएं कि फैसलों पर ये किस तरह असरअंदाज होती है?
अच्छा देखो, हमें हमें हमारा आगे बढ़ना, एक तरफ मैंने कहा जी राज़ी भी रहना चाहिए, आगे बढ़ना दो तरह से है।
ठीक है, ठीक है,
आप कोई काम कर रहे हो ना, आपको लग रहा होता है आप आगे नहीं बढ़े, आगे आप बढ़ ही रहे होते हो। बाज़ औक़ात एक कतरा कतरा इकट्ठे होकर एक बहुत बड़ा समुंदर या बहुत बड़ा तालाब बन रहा होता है। हमें हमारी कोशिशें लग नहीं रहा होता कि कहीं जा रही हैं, वो भी कहीं ना कहीं इकट्ठे होते होते कहीं ना कहीं जा रही होती हैं।
कहीं जा रही है, सही कह रहे हैं। और कहीं ना कहीं आप उसको ना स्ट्रेस के तौर पे लेना शुरू कर दो, डाउन शुरू हो जाते हो, उस तरह फिर आपकी एनर्जी में भी फर्क आ रहा होता है, तो मतलब आप आगे जा रहे हो लेकिन वो कतरा कतरा है।
सही बात बिल्कुल ऐसे ही कहीं ना कहीं जा रही। अच्छा, दूसरा ऐसे होता है कि आपकी जो professional development है उसमें आपकी लर्निंग बड़ी मैटर करती है।
हम्म, सही,
सो सीखने का फैसला ज़रूर करना चाहिए। अगर आपने ग्रो करना है तो फिर आपका फैसला जो सा है वो सीखने का ज़रूर होना चाहिए।
ठीक है।
अच्छा, मैं चाहूँगा ना जबकि कई फैसले हम तेज़ी से बताते जाएं जिसके नतीजे नतीजे के साथ फैसला जुड़ता जाएगा।
जी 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 ज़रूर ज़रूर ज़रूर।
अच्छा, अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं तो एक बड़ा पुरानी कोटेशन मैं आपको सुनाऊंगा, फिर रोज़ एक सेब खाने का फैसला ज़रूर करें, क्योंकि जो रोज़ एक सेब खाता है वो सेहतमंद रहता है, यानी फैसले से जोड़ दिया।
अच्छा, हम्म, ठीक है, ठीक है।
अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं तो आपको कम अज़ कम रोज़ 25-30 मिनट पैदल ज़रूर चलना चाहिए, या आपको कोई ऐसा काम ज़रूर करना चाहिए जिससे आपके जिस्म
हम्म, वर्कआउट हो आपका।
थकावट हो थोड़ी सी आपको।
ठीक है, ठीक है।
अच्छा, फिर कहा जाता है कि अगर आप इल्म वाले बनना चाहते हैं तो रोज़ कुछ ना कुछ सीखें ज़रूर, यानी अंजाम क्या है, इल्म वाला, दानिश्वर, स्कॉलर।
हम्म
तो आप बनना चाहते हैं, रोज़ कुछ सीखें ज़रूर। आप खुश रहना चाहते हैं, यानी आपका फैसला है, तो मुतमईन होना सीखें मैक्सिमम, क्योंकि बहुत सी चीज़ें मर्जी के मुताबिक नहीं मिलेंगी।
हम्म, हर चीज़ पर। ठीक है, सही सही सही।
ये भी तो देखें ना, कुछ चीज़ें अगर मर्जी के मुताबिक नहीं मिलती तो क्या हुआ, कुछ चीज़ें हक से ज़्यादा भी तो मिलती हैं।
हाँ,
जो चीज़ें हक से ज़्यादा मिल जाती हैं अगर उनको देखें, वो हेलन केलर का जुमला कि उसे किसी ने पूछा कि तुम्हारी आंखें नहीं हैं, तुम गमज़दा नहीं हुई?
हम्म, जी जी, हम्म हम्म
उसने कहा मेरे पास ये कि जो है वो इतना ज़्यादा है, अल्लाह के इनाम इतने ज़्यादा है कि दिल ही नहीं करता कि हम कभी शिकवा करें।
हम्म, सही, बहुत खूब।
सो शिकवा तो वो करे जिसके पास ये नहीं है कि मेरे पास है क्या क्या, ये रियलाइज करना कि मेरे पास क्या क्या दौलत है, ये मानना कि मेरे पास अल्लाह का करम क्या क्या है, ये मानना कि कौन कौन सी नेमतें मेरे पास हैं जो दूसरों को नहीं मिली हुई, ये मानने के बाद शुक्र के अलावा ऑप्शन कोई नहीं बचती।
हम्म हम्म।